सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे एनटीपीसी के द्वारा अपने क्वार्टर वन के जो आंकड़े हैं वो पब्लिश कर दिए गए हैं। तो चलिए फटाफट से देखते भी कैसे रहे हैं क्वार्टर वन के आंकड़े और साथ में क्या कुछ अनाउंसमेंट किया गया है कंपनी की तरफ से। तो चलो फटाफट से देखते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे हम डिस्कस करेंगे इसके अनऑडिट कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को लेकर all figure in rupees crore में। यहाँ पर आपको क्वार्टर एंड क्वार्टर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर का एंड रिजल्ट्स है। तो चलिए भी देखते हैं टोटल इनकम। टोटल इनकम की मैं बात करूँ तो क्वार्टर वन के दौरान जो हमें देखने को मिले तकरीबन तैंतालीस हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ की और प्रीवियस क्वार्टर में क्या थी चवालीस हज़ार सात सौ पैंतालीस करोड़ की। तो प्रीवियस क्वार्टर से इसके इनकम में फॉल बना है। वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहाँ तैंतालीस हज़ार पाँच सौ साठ करोड़ थी। तो वहाँ से भी आप लोग देखोगे हमें जो अभी इनकम में फॉल बनते नजर आया है। अगर बात करें इसके एक्सपेंस को लेकर, यानी जो टोटल खर्चे हमें देखने को मिले हैं, अब की बार जो टोटल खर्चे रहे हैं अभी छत्तीस हज़ार नौ सौ तिरसठ करोड़ के। जी हाँ, छत्तीस हज़ार नौ सौ तिरसठ करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थे उनतालीस हज़ार अठारह करोड़ के और प्रीवियस क्वार्टर के प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में अड़तीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़ के। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर गिरावट है और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से भी आप लोग देखोगे इसके जो एक्सपेंसेस उसमें गिरावट देखने को मिले। तो अब की बार जो इसका रिवेन्यू है वो इसके एक्सपेंस से कम है, एक्सपेंस से ज़्यादा है, तो इसका मतलब कंपनी को फिर से प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ है चलिए देखते हैं। अभी प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर मैं बात करूं तो अब की बार जो प्रॉफिट हमें देखने को मिला है वो है चार हज़ार नौ सौ सात करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था चार हज़ार आठ सौ इकहत्तर करोड़ का और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में तीन हज़ार नौ सौ सतहत्तर करोड़ था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर जंप और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से भी आप लोग देखोगे इसके प्रॉफिट में जंप आते नजर आया है। बट रिवेन्यू में गिरावट है तो थोड़ा सा भाई एक नेगेटिव संकेत डालता है, बट प्रॉफिटेबल रिजल्ट आए हैं, ये शानदार बात है। ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी जो अब की बार हमें इसका ईपीएस देखने को मिला है वो क्या है, तकरीबन आप लोग देख सकते हो अर्निंग पर शेयर पाँच रुपये अट्ठारह पैसे अड़तालीस पैसे और प्रीवियस में क्या थे चार इकहत्तर के आसपास और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में तीन अट्ठानवे। तो ये इसके रिजल्ट्स हैं, रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आते नजर आए हैं। अगर प्रॉफिट के हिसाब से देखें तो यहाँ से स्टॉक में आने वाले टाइम एक अच्छी रैली बन सकती है। एज ए लॉन्ग टर्म के लिए अगर स्टॉक को होल्ड किया है तो यहाँ पर आपको जो अभी बेस्ट परफॉर्मेंस ये कंपनी देते हुए नजर आ सकती है लॉन्ग टर्म में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.